नमस्ते दोस्तों, स्वागत करता हूं आप सभी का एक बार दोबारा से आपके अपने चैनल VRSTOCKS में दिल से। अगर आप चैनल में नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, साथ ही बेल को दबाना ना भूलना ताकि कोई अपडेट मिस ना हो सके। तो यार दोस्तों, आज बात करने वाला हूँ, शानदार Q2 RESULTS आए हैं इस PENNY STOCK के। मात्र अट्ठावन रुपये का PENNY STOCK है और जानने का प्रयास करते हैं कि स्टॉक में आप क्या कर सकते हो। ठीक, काफ़ी अच्छे रिजल्ट आए हैं। कंपनी का जो पैट है वो इंक्रीज हुआ बाय चार सौ अड़तीस परसेंट, फोर थ्री एट परसेंट। ठीक है, तो दोस्तों मजाक नहीं है, काफ़ी अच्छा आप बोल सकते हो कि जंप हमें देखने को मिला है कंपनी के प्रॉफिट आफ्टर टैक्स में। तो दिखाता हूँ मैं स्टॉक का नाम, अब स्टॉक में क्या कर सकती हूँ। ठीक है, और बोल देना चाहता हूँ जो PENNY STOCK है मात्र सात रुपये का इसपर ट्रेड किया करता था एक साल पहले, और स्टॉक आज ऑलमोस्ट दस गुना रिटर्न हमें दे चुका है। ठीक है, दिखाता हूँ स्टॉक का नाम, अभी आप क्या कर सकती हो और कंपनी के प्रॉफिट कैसे जानने का प्रयास कर देते हैं। तो यार दोस्तों आप देख सकते हो इस स्टॉक की मैं बात कर रहा हूँ, स्टॉक का नाम lagnam spintex है। ठीक है, और आप देख सकते हो स्टॉक का जो प्रॉफिट है जैसे मैंने आपको बताया वो इंक्रीज हुआ है 438%। ठीक है, अगर स्टॉक का नाम पढ़ने में गलत हो रहा होगा तो कोई दिक्कत नहीं है, आप गूगल कर लेना, नाम आपको दिख जाएगा। ठीक है, हमें वैसे नाम से क्या रखा है, हमें तो पैसे कमाने से मतलब है। ठीक है भाई, तो ये स्टॉक में दोस्तों आप देख सकते हो जो कंपनी का पैट है जैसे मैंने आपको बताया छह करोड़ के आसपास हुआ है, और ये लास्ट ईयर की कंपेयर करते हो उसकी तो उस समय कंपनी का जो पैट था एक करोड़ तेरह लाख था। तो कंपनी का जो क्वार्टरली परफॉर्मेंस है लास्ट ईयर के कंपैरिजन में लीड करिए ग्रोथ ऑलमोस्ट चार सौ अड़तीस परसेंट, और इसी वजह से, इसी वजह से ये वीडियो मैं बना रहा हूँ। मात्र फिफ्टी एट रुपीज़ का ये PENNY STOCK है, दिखाया तो आपको ये रहा। ठीक है, आप देख सकते हो ये रहा, और ये एक टेक्सटाइल स्टॉक है, जैसे हमारा आप बोल सकते हो ट्राइडेंट शेयर है, बिल्कुल वही कामकाज करता है। ठीक है, और आप देख सकते हो वन मंथ का रिटर्न स्टॉक ने एक सौ ऑलमोस्ट ग्यारह इक्यावन परसेंट के आसपास का गेन दिया है, और ईयरली में दोस्तों आप देख सकते हो छह सौ उनतीस परसेंट का गेन हमें दिया है। मैक्स चार्ट पे आप देख सकते हो स्टॉक ऑलमोस्ट दो रुपए के आसपास ट्रेड किया करता है, तो आज स्टॉक का प्राइस ऑलमोस्ट बाईस सौ गुना ऊपर चढ़ चुका है। तो आप समझ सकते हो कि स्टॉक कितना बेहतरीन स्टॉक है, मतलब आप बोल सकते हो कि भाई ये तो ट्राइडेंट का भी बाप निकला रिटर्न के मामले में। और दोस्तों देखो कंपनी के प्रॉफिट अच्छे आ रहे हैं तो प्राइस तो भैया ऑटोमेटिकली ऊपर जाने वाला है, ये तो सिंपल सी बात है। ठीक है, लेकिन इतना ऊपर चले जाएगा ये तो भैया मुझे खुद ही नहीं बिलीव आ रहा। ठीक है, और दोस्तों देखिए कंपनी अपना डेट रिड्यूस कर रही है। ठीक है, आप अगर बात कर रहे हैं टेक्सटाइल इंडस्ट्री का स्टॉक है तो फिर ट्राइडेंट आपका टॉप में आता है। क्वार्टरली परफॉर्मेंस आप देख सकते हो इक्यासी करोड़ के आसपास सेल्स है, प्रॉफिट आपके सामने बाईस बारह करोड़ के आसपास ऑपरेटिंग प्रॉफिट है, और नेट प्रॉफिट देख सकते हो छह करोड़ के आसपास का है, और लास्ट क्वार्टर में ये सिक्स करोड़ का था, और उससे लास्ट ईयर में आप देखते हो एक करोड़ का प्रॉफिट था। अगर अर्निंग पर शेयर बोलता हूँ तो देखो उस समय पॉइंट सिक्स फाइव था और आज की डेट में थ्री पॉइंट फोर नाइन हो चुका है। मतलब अर्निंग पर शेयर देखो ऑलमोस्ट पाँच से छः गुना हो, हो चुका है, फाइव टू सिक्स एक्स हो चुका है। और स्टॉक का प्राइस भी देखो भैया छः गुना हो चुका है। ईयरली परफॉर्मेंस की बात करते हैं तो कंपनी की सेल्स देख सकते हो 205 करोड़ है अभी F I twenty, I think हाँ ट्वेंटी टू में। और अगर बात करते प्रॉफिट तो देखो 5 करोड़ का करंट टीटीएम प्रॉफिट हो चुका है और लास्ट ईयर ये 1 करोड़ का प्रॉफिट था। तो कंपनी का प्रॉफिट दोस्तों देखिए काफ़ी अच्छे आ रहे हैं और लगातार 10 सालों में कंपनी की परफॉर्मेंस आपके सामने है। और आपको एक और हिंट कर दूं, ठीक है, बहुत लोगों के दिमाग से एक फितूर निकाल दूं। लोगों का फितूर ये है कि उनको लगता है कि यार किसी स्टॉक में जो मूवमेंट आती है ना वो कंपनी के प्रॉफिट के वजह से आती है। मैं आपको कुछ फैक्टर बताऊंगा स्टॉक में ही, ठीक है। अगर आप खुद देखोगे तो आप बोलोगे यार ऐसे PENNY STOCK भी 2 से 60 रुपये हो जाते हैं और हम तो ट्राइडेंट के पीछे पागलों की तरह पड़े हुए हैं। दिखाता हूँ क्या है, देखो अभी देखो है रिजर्व देखो कंपनी के ठीक ठाक है, डेट आपके सामने 120 करोड़ का है, ठीक है। सबसे इंपॉर्टेंट थिंग शेयर होल्डिंग पैटर्न। यहाँ पर अगर आपको एक चीज देखो, मैं आपको दिखाता हूँ यहाँ पर क्या चीज है वो। यहाँ पर जो शेयर होल्डिंग पैटर्न है वो देखने से पहले आपको मैं दिखाता हूँ एक चीज और। पहले वो देखो ना, वॉल्यूम देख लो एक बार, ये वॉल्यूम एनालिसिस देख लो। टुडे का 2 लाख का वॉल्यूम है, एवरेज जो वॉल्यूम रहता है वीकली में वो 83K का है और मंथली 72K के आसपास का हमें वॉल्यूम देखने को मिलता है, ठीक है। बात करते हैं न्यूज, ठीक है, आपके सामने सब कुछ। अब आपको दिखाता हूँ जो इंपॉर्टेंट चीज है वो है इसका शेयर होल्डिंग पैटर्न। मैं आपको दिखाता हूँ वो क्या है। वो ये है दोस्तों कि इसका जो प्रमोटर्स का पैसा है ना वो प्लेज हो रखा है, ठीक है। आपके सामने देखो 31 मार्च 2020 में ये प्रमोटर्स की होल्डिंग ये 65% थी, लेकिन ये प्लेज थी 50% के आसपास। लेकिन सब 30 सितंबर 2020 आते आते 49 हो गई, लेकिन 31 मार्च 2021 आते आते ये प्लेज होल्डिंग कम हो गई 41%। मतलब प्रमोटर्स की होल्डिंग प्लेज हो रखी है और अब वो अपनी प्लेज होल्डिंग गिरवी होल्डिंग को छुटा रहे हैं। तो ये आपके सामने समझ आ गया ना। तो प्लेज होल्डिंग थी, अब प्लेज होल्डिंग कम हो गई। तो आप सोच सकते हो कि भाई ऐसा PENNY STOCK जो 2 रुपए का PENNY STOCK था जहां प्लेज होल्डिंग थी 50% के आसपास, वो स्टॉक आज आपका 2 रुपए से 50 रुपए हो गया। तो बहुत लोग मुझे कहते हैं सर PENNY STOCK पे पैसा लगाना बेकार है। तो दोस्तों देखो यार, ये स्टॉक में तो इतना कुछ खास था भी नहीं, ठीक है, और ये स्टॉक का भाई 2 रुपए से 60 रुपए हो गया। तो समझने का प्रयास करना, PENNY STOCKS में पैसा लगाना गलत नहीं है। PENNY STOCK का सोच समझ के पैसा लगाओगे तो भाई मल्टीप्लाई हो सकता है, ठीक है। तो हमेशा कंपनी के प्रॉफिट्स, कंपनी के शेयर होल्डिंग पैटर्न, ठीक है, कंपनी के और जो, अ, फंडामेंटल एनालिसिस होती है उसके पीछे ना भागते हुए आप उसके प्राइस को फोकस किया करो कि प्राइस आपको सस्ता दिख रहा है और क्या जिस प्राइस में आप एंट्री कर रहे हो वो क्या एक बाय करने वाला प्राइस है। अगर है तो भैया ग्रैब कर लो अपॉर्चुनिटी, क्या पता वो 2 रुपए का स्टॉक आज तो आपको 2 रुपए दिख रहा है लेकिन कल 100 रुपए हो जाए, ठीक है। और वहां पर कोई फंडामेंटल पार्ट काम नहीं करेगा, वहां पर सिर्फ बायर्स काम करेंगे, स्टॉक को लगातार पंप करेंगे, तो, तो आपके सामने है, ठीक है। प्लेज होल्डिंग थी, प्रॉफिट ठीक ठाक हो रहे थे, इतना अच्छे भी नहीं हो रहे थे जैसे ट्राइडेंट के हो रहे, ठीक है। डेट भर के डेट है, 100 करोड़ के आसपास का डेट है। तो ये सब नेगेटिव पॉइंट थे, तभी स्टॉक का प्राइस पंप हो गया।
ठीक है, तो समझने का प्रयास करना है आपको क्या समझाना चाहता हूँ। ठीक है, बहुत लोग ना PENNY STOCK के कंपैरिजन करते हैं बड़े स्टॉक से कि भैया बड़े स्टॉक से कंपेयर करेंगे। भाई PENNY STOCKS की कंपैरिजन बड़े स्टॉक से नहीं की जाती। आप हमेशा क्या करो, PENNY STOCK का अकाउंट अलग खोलो, ठीक है, मतलब ट्रेडिंग अकाउंट अलग करो, स्विंग पोजीशन का अलग करो और आपका इन्वेस्टिंग का अकाउंट अलग करो और अपना PENNY STOCK का अकाउंट अलग करो। तो ये चार पांच अकाउंट आपको खोलने पड़ेंगे, अपने भाई बहनों का खुलवा लो, ठीक है, तीन सौ रुपये का खुलता है, उससे होगा क्या, उससे होगा क्या, आपको पता रहेगा कि आपको किस अकाउंट में कितना पैसा बन रहा है। ठीक है, तो इससे होगा या कि भैया आप एक emotionless investing, emotionless penny stock में बाय कर सकोगे, उससे आप ट्रेडिंग कर सकोगे, तो आपको पता चल जाएगा भैया आप किस कैटेगरी के लिए बने हो, आप डे ट्रेडिंग के लिए बने हो, पोजिशनल के लिए बने हो, स्विंग के लिए बने हो, या फिर आप इन्वेस्टिंग के लिए बने हो। तो ये सब बातें आपको समझना जरूरी है। ठीक है, आप देख सकते हो एक लाख सत्तर हज़ार क्वान्टिटी ट्रेड की गई थी, उसमें से एक लाख के आसपास की क्वान्टिटी लोग घर लेके गए और सिक्सटी टू परसेंट के आसपास का माल हमें देखने को मिलता है कि भैया इस स्टॉक में आज लोग घर लेके गए। ठीक है, तो मैं तो इस वीडियो को यहीं समाप्त करूंगा। मेरे हिसाब से दोस्तों अच्छा स्टॉक है, कंपनी के प्रॉफिट अच्छे आ रहे हैं। अगर बात करते स्टॉप लॉस की, देखो भैया अगर मार्केट में डिप आता है तो डेफिनेटली स्टॉक में आपको बड़े लेवल्स नीचे के देखने को मिल सकते हैं। तो you can apply the stop loss of fifty two rupees, मतलब पचास रुपये के नीचे का बेस प्राइस है, इसके नीचे अगर ये क्लोज करता है तो you can exit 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 है। अगर इसके ऊपर ट्रेड कर रहा है तो you can accumulate. ठीक है भाई, तो वीडियो को समाप्त करता हूँ। आशा करता हूँ आपको पूरी स्टोरी अच्छी लगी होगी। तो make sure like share subscribe कर देना। मिलते हैं आपको अपनी नेक्स्ट क्लास में, तब तक के लिए bye bye, take care, good night.